इस लेक्टर में D वे एक पॉशीटिव चार्ज है और यह एक पॉशीटिव चार्ज है इन दोनों से R कर आइध पॉशीटिव चार्ज है अब यहां पर देखेंगे इस positive charge के direction क्या होगी यह वाले direction क्योंकि हम जानते हैं जो positive charge होता उसकी direction होती है away from source यानि के charge से दूर की हो तो इसकी direction यह electric field की इसकी direction यह है तो इस point पर दोनों electric field की direction क्या है और जहां पर net electric field zero होता है इसी को हम neutral point कहते हैं एक बार repeat करूंबा जहां पर net electric field zero हो जाता है उसी को हम neutral point कहते हैं और ऐसा कब हो सकता है जब दोनों electric field की direction opposite हो और magnitude क्या हो तो देखेंगे यहां पर magnitude same होगा क्योंकि दोनों चार्जिस के magnitude same है और distance भी क्या है सेम है लेकिन electric field की direction क्या है opposite है आईए देखेंगे एक example find neutral point distance from point charge यहां पर देखेंगे चार्जिस दिये गए है Q charge और 9 Q charge और इन दोनों चार्जिस की वगया से neutral point find out करना है तो ऐसा माल लेते हैं इन दोनों चार्जिस के बीच distance कितनी है R है अब देखेंगे यह भी positive charge और यह भी positive charge तो जहां पर electric field का magnitude same हो और direction क्या हो opposite हो तो ऐसा माल लेते हैं इस charge से x distance और पर neutral point होगा कितनी distance पर x पर तो यह हो जाएगी R minus kx अब देखेंगे यह भी positive charge यह भी positive charge इसकी direction यह वाली होगी और इसकी direction यह वाली होगी त point पर ऐसा माल लेते हैं neutral point होगा तो e1 हो जाएगा Q charge और x distance तो हमने लिखा e1 is equals to e2 क्योंकि जहां पर दोनों electric field का magnitude same होगा वहीं पर possibilities बनती है तो e1 की value जाएगी kq upon x square यह वाला charge और यह वाली distance e2 की value जाएगी यह वाला charge और यह वाली distance k into 9 q upon r minus x का or square यहाँ पर kq से kq cancel out जाएगा इस तरीके से multiply कर लेंगे यहाँ जाएगा r minus x का or square equals to 9x square इसको जिसकते है r minus x equals to 3x यह x वरावरा जाएगा r y4 यहानि कि इस वाले charge से x y4 distance पर क्या होगा neutral point मिलेगा अगर यह total distance r है तो one fourth distance पर इस वाले charge से क्या मिलेगा neutral point यहानि कि यह वाले distance कितनी होगी r y4 हो थाग, थाग, वाले टाएगी kliot